हेलो फ्रेंट आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रेकिट पे दोस्तों आप देख रहे होंगे राजस्तान अध्यापक पातरता परिक्षा रेट 2021 की इस्तगर्ण सुचना का लेटर है दोस्तों ओफिशल वेबसाइट पर डाल जिया गया है आपको चेक कर सकत हैं यह देखे रेट 2020 परिक्षा कोवीड महामारी के कारण इस्तगर्ण की सुचना वो दी गई है इसमें लिखा हुआ है दोस्तों कि रेट 2021 परिक्षा पूरों में 25 अपरेल 2021 को एवजित की जानी थी जिसे EWS रेने के वन्चित रेए बेर्टियों को अवसर देने हितू ब चामीन तिति की गोष्णा सिग्र की जाएगी तद अनुसार रेट 2021 परिक्षा का ऐजन किया जाएगा तो दोस्तों इसमें अब दो बाते हैं एक तो यह लिखा वाए कि नहीं तिति की घोष्णा वो सिग्र की जाएगी आप सब को पता है कल या परसों साइद गोष्णा हो हो सकती है या फिर एक नई मिटिंग की बात है वो हो जाएगी क्यों कि दोस्तों आप देखुरे होंगे रिट के ओपर लगातार मिटिंग यह वह चलते रहती है एक मिटिंग में फैसला नहीं होता है लग पर पांच चैर मिटिंग होते हैं लेकिन देखते हैं इस बार वहाज नई तीटि आपके सामने हो और आपको प्रकार किस प्रकार होगी वह पूरा प्रफोर्मर भी में परिक्सा हो इसके लाब व्यद्धता दोस्तों, तीन साल हो या लाइप आप तो फैसला राजे सरकार करें कि तो देखते हैं क्या फैसला होता है बाकि इसके नुकसान और फाइदे मैंने बताई है वीडियो बनाया है आज दोपैर को वीडियो डाला था आप देख सकते हैं जिसमें मैंने पूरी विस्तार परोग बता दिया है कि अगर एक पर हुआ तो दोस्तों अगर वेदता लाइप टाइम होती है तो नुकसान होगा फाइदा की संभवना बहुत ही कम है कि जो लोग सोच रहे हैं कि हमारा सेलेक्शन हो जाएगा दोस्तों अगर पेपर इजी आता है तो उनका बिलकुल नहीं होने वाला और पेपर टफ आ गया तो दोस्तों आपकी त्यारिचे दो साल की हो या तीन साल की इससे कोई फरक हो नहीं पड़ता है जो बंदा दो हजार अठार में एकसुदीस नमर लाकर बैठा है उसका सेलेक्शन आप समझ सकते हैं पहले होगा आपसे तो देखते हैं क्या होता है या फिर तीन साल ही रहती है पेपर एक होता है दो होता है किस परकार जो भी होगा वो आपको बता दिया जाएगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं तो दोस्तों मिलते हैं इस वीडियो में इतना ही था कि यह जो कई दिनों से इंतजार कर रहे थे बेड़ती इ दिन जेवर्ट